Good news, enlightened master Tejgyan foundation के संस्थापक SIRSHREE जी को लाइव सुनने का सुनहरा मौका। SIRSHREE द्वारा विशेष संदेश, शानदार जीवन कैसे जिएं, how to go beyond yes and no, माया की दलदल से आजादी कैसे मिले।
एक इंसान हंसता खेलता मुस्कुराता बस में बैठा और कंडक्टर आया, उसने टिकट निकाली, छुट्टे नहीं थे, बंदा नोट दिया, कंडक्टर के पास छुट्टा नहीं था। कंडक्टर ने पैसे लिए, टिकट दी और कहा बाकी पैसे थोड़ी देर के बाद देता हूँ, जमा हो जाएंगे ना बस में, तब मैं तुमको देता हूँ। अब उन, उस इंसान की बाकी की यात्रा कैसे बीतेगी? अब तक हंसता खेलता सफर करना है जीवन का, और हुआ क्या, कंडक्टर ने कहा बाद में देता हूं। अब वो पूरी देर कंडक्टर को देख रहा है, पैसे जमा हुए, पैसे जमा हुए, पूरी यात्रा किसी और पर फोकस, कोई अपने भाई पर, कोई पिताजी पर, कोई ननंद पर, कोई भाभी पर, कोई सास पर, कोई बहू पर, कोई बॉस पर, कोई कर्मचारी पर, कोई पड़ोसी पर, पूरा फोकस उस पर है। ये सुधरे तो मैं मुक्त हो जाऊं, ये सुधरे तो मैं मुक्त हो जाऊं। इस कंडक्टर को याद आना चाहिए, कहीं भूल तो नहीं गया, इतनी देर हो गई आया ही नहीं। इसे याद आना जरूरी है। ये भूल गया तो मेरा जीवन बेकार हो गया। कोई और सुधर जाए, या कम से कम जो घर वाले हैं खुश तो रहें। खुश भी नहीं रहते, हम भी खुश नहीं रह पाते इस वजह से। हमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मगर इनका दुख देख देख कर हम दुखी है। हम तो वैसे खुश रहने वाले लोग हैं, मगर ये घर वाले दुखी रहते ना, इनको देख देख कर हम दुखी हो जाते हैं। अरे कब ये शिकायतों से ऊपर उठेंगे, कब ये मुक्त होंगे ताकि हम मुक्ति एंजॉय कर पाएं। हम तो कभी का मुक्त हो चुके, मगर इनको देख देख कर हम भी बंधन में हैं।
तो इंसान किसी और की गलती की सजा खुद को दे रहा है, उसे याद नहीं, इसलिए मैं दुखी हूं। आपको डिसाइड करना है, क्या मुझे ऐसे ही जीवन जीना है या आज से डिसाइड करना है इस लूप से बाहर हो जाऊं, ये सामने वाला याद करे तो मुझे राहत मिले, मेरा सफर, मेरी यात्रा सुखद हो। थोड़ी देर पहले गुनगुनाता हुआ बस में चढ़ा था, क्या हो गया? पूरी यात्रा व्यर्थ हो गई। तो इंसान क्या सोचता है, कोई लोगों की वजह से मैं मुक्त नहीं हो सकता। मुक्त न होने का लूप क्या है? लोगों की वजह से मैं मुक्त नहीं होता, या परिस्थितियों की वजह से मेरे जीवन में ऐसी ऐसी परिस्थिति है, इस वजह से मैं मुक्त नहीं हो पा रहा। जब तक परिस्थिति नहीं बदलेगी, बाहर की परिस्थिति नहीं बदलेगी, तब तक मैं मुक्त होने वाला नहीं हूं। या मैं मुक्त क्यों नहीं हूं? खुद की वजह से। या मैं मुक्त नहीं हूं खुदा की वजह से, खुदा ही नहीं चाहता। मैं मुक्त क्यों नहीं हूं? किस्मत की वजह से। किस्मत ही ऐसी है। तो आपने इस लूप में किसको डाल के रखा है? कौन सा इंसान है, कौन सी परिस्थिति है? आप खुद हैं, खुदा है, किस्मत है। आपको ये लूप तोड़ना है। आपको पूरी जिम्मेदारी अपने ऊपर डालनी है तो रास्ता मिलेगा। इसको कहते हैं इनसाइड आउट जीना। इनसाइड आउट जीना। वरना लोग कैसा जीवन जी रहे हैं? आउटसाइड इन। बाहर ये ये करेंगे तो अंदर शांति आएगी, बाहर ये कर्म कांड करेंगे तो अंदर शांति आएगी। मगर ये उल्टा है, इससे लूप टूटता नहीं है, ब्रेक नहीं होता। तो आपको सही तरीके से ये काटना है।
शानदार जीवन कैसे जिएं? How to go beyond yes and no, माया की दलदल से आजादी कैसे मिले। रविवार 13 अगस्त 2023 सुबह 10 से 12 बजे तक। स्थान मनन आश्रम पुणे। यह विशेष प्रोग्राम ऑनलाइन भी होने जा रहा है, जूम और यूट्यूब के द्वारा। यह प्रोग्राम पूर्णतः फ्री है।
SIRSHREE एक एनलाइटन मास्टर हैं, जिनकी शिक्षाओं से पिछले 20 सालों में लाखों लोगों के जीवन को नई दिशा मिली है। तो यह ओपन फॉर ऑल प्रोग्राम हम खुद तो अटेंड करें ही, साथ ही अपने प्रियजनों को भी इसकी जानकारी अवश्य दें। रजिस्ट्रेशन के लिए दी गई लिंक पर क्लिक करें। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।